उसपह सुत मेरा कहना है देखिए मानीय सुप्रिम कोट के नेढे को किसी भी प्रसीथी में किसी के द्वारा अजा गरफ कंचता है। तुमीन मत तोड़ो बेटा लगे रहो लगे रहो लगे रहो अच्छा जो विभाग है लगतार सुर्ख्यों में है अब बता दे कि बीपेशी के द्वारा तमाम जो सिख्षक है अभ्यर्थी हैं उनकी बहाली प्रक्रिया चालू है निकिल उसमें कई सिख्षक ऐसे हैं जो बी सब्सक्राइब का और 25-26 को एक्जाम है बच्चे क्या करेंगे बच्चे को चुप्टा पढ़ना है वेटन वाच कि स्थिती मेरा आना है और तालीस घंटा के अंदर में निर्णाय आने की संभावना है मुझे लगता है कि पोजिटीब निर्णा ही बच्चों के पक्ष में होगा असपास्टू मेरा कहना है देखिए मानने सुप्रिम कोट के निर्णाय को किसी भी प्रसिती में किसी के दुआरा असविकारा ही नहीं जा सकता असंब हो है लेकिन चुकी बिहार में सिख्चा के बाली जी से मानने लालो जी के समय में हुआ बीपेसी से उन्हें इस साल के बाद फिर से मानने जुटीस जी मानने तेज्टीस जी के साथन कारे में हो रहा है बीपेसी के परिच्छा तो बीपेसी के दुआरा परिच्छा तो अच्छे डीलेड है कौन बीएड है लडगे उपढ़ा था पढ़ाया जंग जोस बना सब कुछ हुआ बाद में पदा चला कि राज़तान हाई कोड में केस चल ला था उसमें आरा लोग तो फिर सुप्रीम कोड में गया सुप्रीम कोड में विहार गया तो इसका परभाव ऐसी प्रस्त लेकर कहां से यहां तक पहुँच गया है उनकी परिच्छा को ततकाल दस से पंद्रह दिन बढ़ा दिया जाए और मान्ये मुख मंत्री बिहार मान्ये उप मंत्री बिहार दोनों के जोस जुनून पर मुझे कोई संदेह नहीं है और वे लोग उस बीच में सरकार से सुप्र करें उनरोत करें कि इन कम से कम इन लोग की परिच्छा बिना किसी पैज के निकल जाए, और तुम प्रिच्छा निया जाए और तो परिच्छा टबशा तक जाेए और आयोग मानने के लिए त्यार नहीं है ऐसार मर्तित बड़ा थार नहीं है ई-पर तो इसका मतलब कि इसमें भी देखना है कि सरकार के इसलिए मेरा अनुरोथ अधुल परसाज जिसे नहीं मानने अधुल परसाजी का मैबूत सम्मान करता हूं लेकिन अपिल करें अपिल करें और बताएं कि इसे पिडी था बच्चे उसको इस भार बर परच्चा दे दिए देने दिया गला बड़ते कि वहीं परच्चे देंगा चातर काफी पैनिक हो गया है रगतार वो परशान है वो सोच रहे हैं कि अब ऐसा फैसला आने के बाद वो हताहत ह हो गया है गलत बात है तेरे चुनुन का नंतिजा जरू निकलेगा इस हिस्या समंदर से नूर निकलेगा शिर्फ चिराग जिलाय रखना जो लड़का डियलेड है जो लड़का बीयड है उपर इसकार कभी बैठेगा अरे जब सरकार देखेगा इसमें तुएट में बेकें लगे रहो लगे रहो लगे रहो लगे रहो कि सुप्रिम कोट इसलिए फैसला हो जाए तब पर इच्छा हो जाए विचारा को जुवान कराते हैं यह थे हमारे साथ गुरु रहमान जिनों ने बच्चों को साफ साफ कहा है कि उम्मीद मत तोरिये कहीं न कहीं सरकार जो है इस पर जल्द फैसला लेगी और आप अपनी तयारी में लगे रहे इस तरह के तमाब अपडेट्स के लिए बने रहें एंवीसी 24 के साथ अन्यवाद के